रादिगा अनन्द की सेकंड फ्री वेडिंग का ग्रैंड फिनाले हुआ इटली के पॉर्ट फिनो में पॉर्ट फिनो की कई तस्वीरे और विडियो सामने आई जोहाँ पर देखा गया कि कैसे अम्बानीज के गेस्ट ने पूरा इटली का मजा लिया म्यूजिक एंजॉई किया वहां का खानपान एंजॉई किया और साइट सीन किया अम्बानीज ने पॉर्ट फिनो को पूरी तरह से रेंट किया था और जब तक अम्बानीज के 800 गेस्ट और बाकी स्टाफ मेंबर्स पॉर्ट फिनो में थे जहां Ambanis का नाम लेकर इस चीज़ को बहुत बड़ा बताया जा रहा है कि कैसे इतली में जाकर एक गाउं ही पूरा उन्होंने रेंट पर ले लिया वहीं आप Portofino की local public इस बात से बिलकुल भी खुश नहीं है और Ambanis की शादी के लिए और Ambanis के गेस्ट के लिए भदी-भद बाते इटालियन्स जो है सोशल मीडिया पर कर रहे हैं आज एक्स पर कहीं सारे ऐसे पोस्ट वाइरल हुए जहां पर ना सिर्फ Ambanis को Portofino को रेंट पर कैसे दिया गया क्यों दिया गया यह भी सवाल उठाया गया कि कई बार बड़े-बड़े बिलिनियर्स बिलिनियर्स पॉट विनो में आए हैं लेकिन किसी ने भी लोकल पब्लिक को बे को यूज़ करने से रोका नहीं है Ambanis को किस हिसाब से Portofino रेंट पर दे दिया अब क्या आप एक शहर भी किसी को रेंट पर दे सकते हैं इस तरह के सवाल वहां की लोकल पब्लिक उठा रही है वेल यहां तक सवाल होते तो ठीक होता लेकिन राधिका और अनंत को परस्नली भी अटाक किया जा रहा है उनकी परस्नालिटी को लेकर भी भद्धी भद्धी बाते कही जा रही है कई लोगों का ये भी कहना है कि आखिर मेर ने कितना पैसा लिया है पौर्टो फिनो को पूरा रेंट देने के लिए और मेर ने किस हिसाब से पौर्टो फिनो को अमबानीज को रेंट दे दिया है वही कई लोगों का ये भी कहना है कि हमबानीस ने तो सिर्फ रिक्वेस्ट किया कि हमारे इतने गैस्ट यहां पर आने वाले हैं कि आप हमेरे इंट पर दे सकते हैं मेर ने जो पैसा मांगा वो हमबानीस ने दिया तो उन्हें वो सारी एक्सेस मिल गई पब्लिक के इस गुसे पर मेर का बस इतना जवाब आ पाया है कि अमबानीस और उनके जो गैस्ट थे उसमें कई वी वी आई पीज थे जिनकी जान को खत्रा हो सकता है तेर्रिस्ट अटैक हो सकता है इसी लिए पूरे बे को क्लोज रखना पड़ा और यही कारण है कि लोकल ल इनों को ब्लॉक कर दिया तो जो लोकल गाइट्स थे उनकी कोई कमाई नहीं हुई